नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astro friend santosh santoshi. तो आज पूर्णिमा तिथि, कहने के लिए रक्षाबंधन, लेकिन भद्रा का प्रकोप। भद्रा के विषय में आप सबको जानकारी जहां तक होगी, आप लोगों ने भी जरूर इसका अध्ययन किया होगा। शनिदेव की बहन और सूर्यपुत्री भद्रा बड़े ही विकराल रूप में है और महीने में चार बार भद्रा का आगमन, दोनों पक्षों में दो दो बार। पूर्णिमा तिथि भद्रा की प्रिय तिथियों में से एक, और इसी प्रभाव के चलते एक मान्यता ये भी है कि भद्रा में रावण की बहन ने उनको राखी बांधा था, जिसकी वजह से उनका देहावसान हुआ। इस प्रकार की भी मान्यताएं हैं। बहरहाल भद्रा को त्यागा जाता है शुभ और मांगलिक कार्यों में। तो रक्षाबंधन का जो पर्व है वह बेहतर तो यही होगा कि आप 31 तारीख को, अर्थात कल प्रातःकाल साढ़े सात से पूर्व बांध दें। पूर्णिमा तिथि भी रहेगी और श्रावण पूर्णिमा ही रक्षाबंधन के लिए मान्य होता है और भद्रा मुख से उतर चुका होगा। तो ऐसी स्थिति में आप कल ही रक्षाबंधन अगर बांधें तो सर्वोत्तम और सर्वशुभ होता है। आप सब माताओं बहनों को, भाइयों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह शुक्ल पक्ष चतुर्दशी तिथि प्रातः दस बजकर अट्ठावन मिनट तक, इसके बाद पूर्णिमा तिथि का उदय। चंद्रमा सुबह दस बजकर अट्ठारह मिनट तक मकर राशि में और उसके बाद कुंभ राशि में चंद्रमा का प्रवेश। धनिष्ठा नक्षत्र है आज। धनिष्ठा मंगल का नक्षत्र होता है। योग रहेगा अतिगंड, तदनुसार दिनांक 30 अगस्त दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल 12 से एक बजकर तीस मिनट तक दोपहर और गुलिक काल सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक। राहु काल में नए और शुभ कार्यों के लिए शास्त्र वर्जित करते हैं, लेकिन गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, कार्य आपके बन जाते हैं। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतने वाला है इसकी जानकारी आइए दे देते हैं। आज हम रक्षाबंधन में भाई को जब बहनें तिलक करें तो राशिगत तरीके से तिलक में क्या स्पेशल एक सामग्री मिलाएं जिससे भाई बहन के स्नेह में सदैव सकारात्मकता आए। आइए इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं आइए आज के शत प्रतिशत सटीक भविष्यवाणी की। मेष राशि, चंद्रमा आज मकर और कुंभ दो राशियों में प्रवेश करेगा। नक्षत्र पूरे दिन धनिष्ठा ही है। रात आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक धनिष्ठा रहेगा। मंगल का नक्षत्र मकर और कुंभ दोनों में प्रवेश करता है। अपने नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, मतलब आपकी राशि के नक्षत्र में, राशि स्वामी के नक्षत्र में, मेष के स्वामी मंगल और धनिष्ठा का स्वामी मंगल, दिन आपका बेहतर बीत रहा है। शिक्षा के लिए किसी भी प्रकार का दुराव नहीं। जो आपने संकल्प किया होगा शिक्षा के क्षेत्र में, उस संकल्प को आज आप बहुत शिद्दत से आगे लेकर के जाएंगे। व्यापार की बात करें तो रिस्क नहीं लेना है और आज विवादों से भी बचने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जॉब कर रहे हैं तो किसी बात पर आज बॉस के साथ गर्मी गर्मा हो सकता है। मतलब कहने का यह है कि आज कुछ विवाद जन्म ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व बहुत सकारात्मक रहेगा अगर आप वाणी पर अंकुश रखें। सरकारी क्षेत्र में स्थितियां पूरी तरह से आपके अधीन हैं, आपका दबदबा रहेगा, बॉस आपकी बात मानेंगे, किसी तरह का परेशानी और दुराव नहीं रहेगा। सकारात्मकता आपके साथ बनी हुई है। बात करें अगर दाम्पत्य जीवन की तो आज सप्तमेश शुक्र का प्रभाव आपके साथ बहुत डीपली कनेक्टेड है। आप शुभ स्थिति में हैं।
दाम्पत्य जीवन हर प्रकार से आज आपके रक्षार्थ रहेगा, लेकिन लव लाइफ यहां मैटर थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है। क्रोधावेश में आकर के किसी न किसी बात पर एक दूसरे के प्रति दुराव का भाव आज पनप सकता है। स्वास्थ्य के मामले में हीट अटैक, लूज मोशन, आंख की समस्या, लीवर की प्रॉब्लम अगर पहले से है तो वो बढ़ सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज मजबूरी में भी आज रक्षाबंधन ना ही बांधे तो बेहतर है। अनभिज्ञता, अज्ञानता में अगर हो जाता है तो ऐसी स्थिति में आपको संभालना होगा, उपाय करना होगा, क्योंकि इसमें किया गया रक्षाबंधन उल्टा असर कर सकता है। तिलक क्या बनाना है स्पेशल, जो आप तिलक बनाएं मेष राशि की माताएं बहनें, केसर मिला दें अपने तिलक में, जो भी रोली कुमकुम रखी हैं आप, और भाई को तिलक करके रक्षाबंधन बांधें। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत 60। वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रमा का संचरण जिन दो राशियों में हो रहा वो दोनों आपके लिए योग कारक हैं, मकर और कुंभ। लिहाजा दिन आपका बेहतरीन बीतने वाला है। पढ़ाई बहुत अच्छी है। व्यापार में आज उतार चढ़ाव था, लेकिन दोपहर के बाद स्थितियां आपके पक्ष में हैं। 12 बजे के बाद प्राइवेट सेक्टर आपके लिए दबदबा कायम करेगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभत्व रहेगा। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल स्थिति में नहीं है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज प्रभाव आपका थोड़ा सा ठीक रहेगा। घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, आज कहीं जाना आना हो सकता है, लेकिन लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहने की आवश्यकता है। किसी न किसी प्रकार का दुराव और विकृति आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत, किडनी की समस्या दिखाता है। वृषभ राशि की बहनें रक्षाबंधन स्पेशल तिलक में क्या मिश्रित करें? आपको आज एक बूंद देशी घी मिश्रित करना है अपने रक्षाबंधन में। चतुर्थेश का प्रभाव यहाँ पर हम देने का प्रयास कर रहे हैं सूर्य के द्वारा वृषभ के लिए। भाई बहन के स्नेह में अभिवृद्धि होगी।
शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मिथुन राशि, सकारात्मकता आपके साथ बना हुआ है, प्रभाव बहुत शुभ रहेगा, किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी। पढ़ाई में आज का दिन कुछ सोच समझ करके आपको कदम बढ़ाना होगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए चंद्रमा का प्रभाव अष्टम और नवम में जुड़ रहा है, मकर और कुंभ में। व्यापार के लिए रिस्क लेना सफल हो सकता है, तो थोड़ा सा विचार करके रिस्क ले लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज मजबूती के साथ कदम रखना होगा, अपनी बात को आज दृढ़ता से रखना होगा। दिन आपका है। सरकारी क्षेत्र में आज मन कम लगेगा, किसी बात पर आज बहस हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ न कुछ उतार चढ़ाव दिखाई देता है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच सकारात्मकता है, बहुत शुभ स्थिति में विचार कर रहे हैं। लव लाइफ कुछ नोक झोंक दे सकता है, किसी न किसी रूप में तनाव बढ़ रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि की माताओं बहनों को अपने भाइयों के निमित्त रक्षाबंधन के तिलक में तीन बूंद गुलाब जल मिश्रित कर देना है और आनंद उठाना है। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बावन। कर्क राशि, चंद्रमा का प्रभाव सप्तम और अष्टम में जुड़ा हुआ है, लिहाजा शिक्षा बहुत बढ़िया है। दिन तो अच्छा बीतेगा क्योंकि जो नक्षत्रेश हैं धनिष्ठा के स्वामी, वो आपके लिए योग कारक हैं मंगल, तो दिन अच्छा बीतना ही बीतना है। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह का दोष दुराव नहीं, पढ़ाई बहुत अनुकूल चल रही है। व्यापार में उतार चढ़ाव दिखाई देता है। बिजनेस के प्रभाव को बढ़ाने का प्रयास करें। बिजनेस आज आप बहुत अलग जोन में जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा और बड़ा कर रहा है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज बहुत सकारात्मकता के साथ आप प्राप्त करेंगे।
सरकारी क्षेत्र का प्रभाव बेहतरीन और प्रमोशन वाला भी दिखाई देता है। आज कोई न कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन वर्चस्व बना हुआ है। पति पत्नी के बीच तालमेल अनोखा है। सप्तम में चंद्रमा सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट तक बहुत अनुकूल रहेगा। तो जितने गिले शिकवे हैं आज उन पर चर्चा करके उनकी शुभत्व की स्थिति प्राप्त कर सकते हैं। लव लाइफ थोड़ा सा उतार चढ़ाव से युक्त है, जिस पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या दिखाएगा। क्या उपाय करना चाहिए आज? प्रभाव शुभ करने के लिए, चीज़ों को बेहतर प्राप्त करने के लिए, भाई के साथ रिश्ते को अच्छा करने के लिए कर्क राशि वाली माताओं बहनों को आज एक चुटकी हल्दी अपने तिलक में मिश्रित करना होगा। यहाँ पर हमने भाग्येश बृहस्पति को, जो तृतीय से सप्तम होते हैं, उन्हें बल देने का प्रयास किया, तो आपको एक चुटकी हल्दी मिलाना होगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, बहुत अनुकूल समय आपके लिए है आज। पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं है, शिक्षा जबरदस्त है, गति देंगे आज, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है। आज का दिन सिंह राशि वालों के लिए छह और सात में चंद्रमा का संचरण है। पढ़ाई में आज बल लगना है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह का उतार चढ़ाव नहीं है, बिजनेस एकदम से आगे बढ़ रहा है। बिजनेस के प्रभाव को आप चमका सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति की बात करें तो आज का दिन नौकरी में उतार चढ़ाव दिखा रहा है। आपके लिए सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा।
सरकारी क्षेत्र का प्रभाव, गवर्नमेंट सेक्टर का प्रभाव आपके लिए जबरदस्त है। आज खुशखबरी मिलने वाली है। कई रुके पेंडिंग पड़े कामों को आज गति देंगे आप। मित्र साथ देंगे, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन, सप्तम में चंद्रमा का संचरण जब दस, दस बज के अट्ठावन मिनट पर होगा, उसके बाद उत्तरोत्तर सकारात्मकता आज आ जाएगी। लव लाइफ, दोपहर के बाद की स्थिति आपके पक्ष में है, टेंशन ना लीजिएगा, जो कुछ भी उतार चढ़ाव होगा वो सब ठीक हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज आपको? अगर आपकी राशि सिंह है तो आज आपके लिए उपाय, उल्टी हथेली में थोड़ा सा पीला चंदन मध्यमा उंगली से, कुंभ राशि में है ना, शनि की राशि में, मध्यमा उंगली से ऐसे घिस कर पीला चंदन पाउडर रख लीजिए। माताएं बहनें तिलक बना रही हैं, ऐसे घिसना है और फिर अपने चंदन में से मिक्स कर देना है। इसी से अब भाई को आप तिलक करिए। शुभ रंग आज आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। कन्या राशि की बात कर लेते हैं। आज बिल्कुल चमकदार व्यक्तित्व है, शिक्षा बहुत अच्छी चल रही है, किसी तरह की रुकावट परेशानी शिक्षा में आज नहीं है। आपका प्रभाव, कन्या राशि वालों का प्रभाव आज सकारात्मक रहेगा। पंचम और छठे भाव में आज चंद्रमा का संचरण है। व्यापार की स्थिति को आज बेहतर करने में मेहनत करना पड़ेगा। जो कुछ निर्णय लेने हैं 10 बजे के पहले ले लीजिएगा। शेयर सट्टा वालों को आज अकस्मात नुकसान की संभावना बन सकती है। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए नौकरी में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। आपके लिए कुछ न कुछ नुकसान संभव है। जितना हो सके अपने आप पर भरोसा करते हुए कदम बढ़ाइएगा। सरकारी क्षेत्र में आज किसी छोटी बात पर बॉस के साथ नोक-झोंक और बहस की संभावना है। पुलिस विभाग आज में जो होंगे उनको आज बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है।
दाम्पत्य जीवन मामला आज खटाई में जा रहा है, तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन में मैटर गड़बड़ दिखाई देता है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, परिस्थितियों के अनुसार आप कदम बढ़ाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में अगर आपकी राशि कन्या है तो आज डाइजेशन, माइग्रेन और स्किन प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज कन्या राशि की माताओं बहनों को? आज अपने तिलक में गंगा जल मिला लीजिएगा आप, आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। शुभ रंग आज आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या के बाद बाकी बची राशियों की डिटेल की जानकारी हम देने वाले हैं, लेकिन आपको बता दें कि आप हमसे चंडीगढ़ में मिल सकते हैं तीन चार सितंबर को और आठ नौ सितंबर को हम आपके साथ मिलने वाले हैं गुवाहाटी में। अगर आपको चंडीगढ़ में मिलना है तो जितनी जल्दी हो सके समय ले लीजिएगा। गुवाहाटी में मिलने वालों के लिए भी समय दिया जा रहा है। अपॉइंटमेंट लगातार चल रहे हैं, देर मत करिए, फटाफट समय सुनिश्चित करिए। बाकी शहरों में भी आप मुलाकात कर सकते हैं। और कुछ जानकारियां बेहद रोचक देखिए इस ब्रेक में हम यूं गए और यूं आए।
आइए आपको बताते हैं संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम के बारे में। 3 और 4 सितंबर को चंडीगढ़, 9 और 10 सितंबर गुवाहाटी, 15 और 16 सितंबर लखनऊ, 17 और 18 सितंबर पटना, 19 और 20 सितंबर सिलीगुड़ी, 21 और 22 सितंबर कोलकाता, 23 और 24 सितंबर रांची और 25 और 26 सितंबर सतना में आप संतोषी जी से मिल सकते हैं। मिलने के लिए नौ नौ एक जीरो दो नौ एक आठ पाँच जीरो पर अभी कॉल करें या नौ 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 जीरो दो चार जीरो नौ नौ पर व्हाट्सएप करें। वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है।
Welcome back, एक बार फिर से आपका स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, मैं हूं आपके साथ आपका astro friend santosh santoshi. चर्चा कर लेते हैं अब तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए संचरण चंद्रमा का चतुर्थ और पंचम में है। सर्वोत्तम दिन कहा जा सकता है। आज आपका दिन 100% बनने वाला है। पढ़ाई की बात करें तो आज जो जो सोचेंगे आप उसके हिसाब से सब कुछ आपके लिए तैयार है। शिक्षा में किसी तरह की समस्या नहीं है। पढ़ाई यकीनन आज बेहतरीन है और बहुत सारे रिजल्ट परिणाम अनुकूल आएंगे। व्यापार के लिए आज उतार चढ़ाव भरा दिन देखा जा रहा है। बिजनेस बहुत अच्छा नहीं हो पाएगा। मानसिक तनाव भी यहाँ पर प्राप्त होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ स्थिति गड़बड़ दिखाई देती है। आपको बहुत विचार करके कदम बढ़ाना होगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार स्वतः लाना होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता का पर्याय बनेगा। आज तुला राशि वालों के द्वितीय भाव के स्वामी के नक्षत्र में चंद्रमा है, मंगल के नक्षत्र में चंद्रमा है। सतत सुधार की संभावनाओं को जागृत रखना होगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज कुछ मैटर्स बाहर आ सकते हैं जो गुप्त थे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, किसी तरह का निगेटिव प्रभाव नहीं है। मैरिड लाइफ में कुछ न कुछ बेहतर होगा ही होगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी प्रतिकूल हो सकती है। लव लाइफ में आज अचानक से समस्याएं पैदा होंगी। चंचलता घातक रहेगा, कंट्रोल्ड रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में घुटने की तकलीफ आज परेशान करेगी। तुला राशि वाली माताओं बहनों को आज एक बूंद मात्र सरसों का तेल अपने रक्षाबंधन वाले तिलक में जो भाई को आपको लगाना है वो डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत 55। वृश्चिक राशि, मैटर सब सुलझ जाएंगे आज। शिक्षा बहुत अच्छी कर रहे हैं आप, पढ़ाई में कहीं कोई दोष नहीं है। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ आनंद स्वतः आ रहा है।
व्यापार की स्थिति अचानक कुछ कष्टदायक है, बिजनेस कष्ट देगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। तृतीय और चतुर्थ भाव में चंद्रमा है। आज थोड़ा थम थम कर बिजनेस को आप ग्रो करने के लिए प्रयास करिएगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज संभाल कर चलाना होगा। बहुत सारे मैटर आज अचानक से परेशान कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं है। आज आपको बल प्राप्त होगा। प्राइवेट सेक्टर कुछ बड़ा करने जा रहा है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए परिस्थितियां बेहद अनुकूल हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको आज कुछ अच्छा और शुभ मिलने वाला है। दाम्पत्य जीवन को लेकर के आज आपके लिए उतार चढ़ाव भरा दिन कहा जा सकता है। एक दूसरे के प्रति दुराव का भाव, शक का भाव गहरा हो सकता है। लव लाइफ में मैटर अच्छा है। दोपहर के बाद थोड़ा सा संयमित रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों की समस्या, थोड़ा बहुत माइग्रेन की दिक्कत, डाइजेशन को लेकर के भी परेशानी हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर माताओं बहनों को तिलक में क्या मिक्स करना है आज? अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो भस्म मिला लीजिएगा थोड़ा सा। बहुत यूनिक करवा रहा हूं, बस सोच लीजिएगा, बस बहुत दिव्य मिलने वाला है। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। धनु राशि वाले लोगों के लिए आज का दिन द्वितीय और तृतीय के चंद्रमा का प्रभाव है। शिक्षा का मैटर सॉल्व हो जाएगा, पढ़ाई में अनोखी उपलब्धि आज प्राप्त होगी। शिक्षा हर कदम पर आपको लाभ देने वाली है। व्यापार के लिए उतार चढ़ाव से युक्त बिजनेस आपका रहेगा। बहुत सारे प्रभाव इस प्रकार के हैं जो आपको कष्ट देंगे। बिजनेस में सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
अचानक से रिस्क नहीं लेना है। जैसे द्वितीय भाव में चंद्रमा जब तक है सुबह तक एकदम से उतावलापन रहेगा, पैसा आएगा पैसा आएगा, लेकिन धनु राशि के लिए चंद्रमा आठवें के मालिक है, तो रिस्क नहीं। प्राइवेट सेक्टर में वाणी पर अंकुश रखिएगा, बाकी सब ठीक रहेगा। द्वितीय के चंद्रमा की वजह से वाणी पर अंकुश। सरकारी क्षेत्र में प्रभाव आपका अच्छा है, यहां किसी तरह की समस्या नहीं है, अपितु यात्रा से आपको विशेष लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अनोखा है, प्रभाव अच्छा रहेगा, सकारात्मक है। लव लाइफ बहुत शुभ रहेगा। लव लाइफ में आज का दिन नए रिश्ते की तरफ भी इशारा करता है, कोई नया प्रपोजल भी मिल सकता है, खासतौर पे लड़कियों को। धनुराशि, स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज शुभ उपाय धनुराशि की माताओं बहनों को अपने भाई को राखी बांधने के लिए जो तिलक आप बनाएं उसमें तुलसी की पत्ती का रस मिला दीजिएगा। तुलसी अर्क भी बोलते हैं उसे। अब उस तिलक से आप भाई को, उनके मस्तक को सुशोभित करिए। आप दोनों के बीच का स्नेह परमपिता परमेश्वर श्री हरि विष्णु माँ तुलसी की कृपा से सदैव सजीव, जागृत और समर्पित रहेगा। आप दोनों के बीच कभी तनाव नहीं आएगा, ऐसा हमें विश्वास है। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। चर्चा करते हैं अब मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए पढ़ाई में कुछ बड़ा हो रहा है। शिक्षा की स्थिति आज आपके अनुसार है। हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप। व्यापार में कुछ मैटर्स इधर उधर के अचानक से आ सकते हैं। बिजनेस में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। बिजनेस को लेकर के आपको सावधानी बरतने के साथ फिर रिस्क लेना है। मकर राशि 30 अगस्त।
प्राइवेट सेक्टर में आज अगर आप जॉब करते हैं तो आपके लिए कुछ नया वहां पर इंतजार कर रहा है। बेहद सकारात्मकता के साथ प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा अपने आप होगा। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ न कुछ नुकसान की संभावना है, सावधानी रखें। आज अचानक से किसी बात पर मूड अपसेट हो सकता है। सरकारी क्षेत्र में बॉस के साथ विवादास्पद स्थिति पे अपनी वाणी पर आपको अंकुश रखना होगा। हम पहले ही आगाह कर दे रहे हैं। मैरिड लाइफ ठीक रहेगा। मैरिड लाइफ में आज मकर राशि वालों को किसी तरह की दिक्कत नहीं है। हो सकता है कि आज कहीं घूमने टहलने के कार्यक्रम में भी आप पति पत्नी इन्वॉल्व हो, एक दूसरे के प्रति समय और समर्पण दोनों देने लग जाएं। लव लाइफ की स्थिति आज मकर राशि वालों के लिए बड़बोलेपन की वजह से समस्याओं में जा रही है। बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, यही आपको नियंत्रण दिखाना होगा। लव लाइफ में परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल होंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन, द्वितीय में चंद्रमा की वजह से जुकाम बुखार और अष्टम पर चंद्रमा की दृष्टि के कारण कुछ उदर रोग भी, पेट संबंधी दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? मकर राशि की माताओं बहनों को रक्षाबंधन की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज भद्रा है मुख में फ्रंट से, तो धरती पर भद्रा का वास, जो कि शनिदेव की बहन है, शुभ नहीं माना जाता। बहुत संयमित रहते हुए जो आप सबको करना है, जो आप लोगों को दिखाना है, निभाना है, उस पर आपको हम फोकस करवाते हैं। जब आप अपने भाई के रक्षाबंधन के लिए तिलक का निर्माण कर रही हैं, मकर राशि वाली माताएं बहनें, एक बूंद गौमूत्र का मिला दीजिएगा। चमत्कार न हो तो कहिएगा, आश्चर्य में पड़ जाएंगी, रिश्ते में वो गर्माहट आ जाएगी भाई बहन के, शुभत्व तो रहेगा।
जरूर करें, आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत उनसठ। कुंभ राशि, दिनांक 30 अगस्त। पढ़ाई तो आज चल ही जाएगी। चंद्रमा दस अट्ठावन पर आपकी राशि में प्रवेश, धनिष्ठा नक्षत्र में प्रवेश। चैतन्य हो जाएंगे, जागृत रहेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापार में जो रुकावटें थी उनसे आपको मुक्ति है आज। बिजनेस में गति आएगी। कोई दोस्त मददगार साबित होगा। आज कोई बड़ा ऑर्डर भी आपको मिल सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज सोच समझकर निर्णय लेना होगा। परिस्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल दिखाई देती हैं, सोच समझकर निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र में अगर जॉब करते हैं और आपकी राशि कुंभ है तो आज का दिन बॉस की किसी बात पर आपको उब-, उबलने की आवश्यकता नहीं है, अपितु संयत रहने की आवश्यकता है। हो जाता है कई बार ग्रह नक्षत्र के हिसाब से कोई उबल जाता है तो वहां काम बिगड़ जाएगा। हमने बता दिया, अब आप संयमित रह दीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज कुछ बड़ा होने जा रहा है। वर्कलोड आपको बहुत अच्छा मिलेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अनोखा है। गजब का समर्पण भाव रहेगा। चंद्रमा की दृष्टि 11 बजे से आपके सप्तम भाव पर पड़ने लग जाएगी, तो जब शाम होगा तो रिश्ते में बहुत मजबूती और नज़दीकी रहेगी। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, अनुकूलता में ही आपको कुछ प्राप्ति है और यही आपके लिए शुभ है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कुंभ है? कुंभ राशि की माताओं बहनों को आज गंगा जल मिलाना है। तिलक में ध्यान दीजिएगा, गंगा जल तिलक में मिला लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत 55। अंतिम राशि मीन। मीन राशि वालों के लिए दिनांक 30 अगस्त दिन बुधवार, रक्षाबंधन के तिलक में माताएं बहनें क्या मिलाएं, इस पर चर्चा करते हैं। शिक्षा के अनुसार बहुत सकारात्मक और सोच विचार करके जो कदम बढ़ाया है आपने वो शुभ है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में सकारात्मक हैं आप। व्यापार को लेकर के आज थोड़ा सा उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। बिजनेस का मैटर आज गड़बड़ है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, प्रभाव आपका रहेगा। नौकरी में दबदबा है। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा मैटर गड़बड़ करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को संभालने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। लव लाइफ में मैटर थोड़ा सा गड़बड़ होगा। लव लाइफ आपके लिए बहुत क्रूशल है आज। आज का दिन बारहवें में चंद्रमा है और वो भी धनिष्ठा नक्षत्र में है। द्विद्वादश का संबंध बन रहा है। द्विद्वादश कैसे आप सोच रहे होंगे? दूसरे भाव के स्वामी के नक्षत्र में है, मंगल के नक्षत्र में है और बैठा बारहवें में है, तो द्विद्वादश हो गया। द्वितीय भाव और द्वादश भाव, द्विद्वादश है ना। <laughs> खेलना तो आना चाहिए ग्रहों से। इससे पहले कि ग्रह आपसे खेलें, आप उनसे खेलना सीख जाइए, तब आनंद है। शुभ रंग आपके लिए आज बताऊंगा मैं। मीन राशि वालों के लिए आज लव लाइफ में गड़बड़ होगा। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम, शुगर और माइग्रेन की समस्या रहेगी। माताएं बहनें आज क्या निर्मित करें, तिलक में क्या मिलाएं? शिवलिंग पर जल चढ़ाइए और वही जल इकट्ठा करके उसी तिलक में आप मिला लीजिएगा। दिव्य अनुभूति आपको होगी, अनोखे लाभ की गारंटी है। अब ये तिलक जब आप अपने भाई को लगाएंगे तो कमाल हो जाएगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत छप्पन, फिफ्टी सिक्स। तो चलिए, ये तो रहा आपके राशियों की स्थिति, आज के राशियों का हाल हमने आपको बताया कि माताएं बहनें जो अपने भाइयों को तिलक लगाएं उसमें क्या मिलाएं। अब हम आपको बताएंगे आज के सक्सेस की के बारे में, लेकिन आपको एक बार पुनः हम बता दें, तीन और चार सितंबर को हम चंडीगढ़ में हैं, तो आसपास के क्षेत्र के लोग जो भी मिलना चाहें चंडीगढ़ में मिलने का समय ले लें।
इसके बाद 8 और 9 सितंबर को हम रहेंगे गुवाहाटी में। जो भी मिलना चाहे जरूर समय ले ले। इसके बाद मुलाकात होगी हमारी आपकी 15 तारीख से लेकर के 26 तारीख तक क्रमशः लखनऊ, पटना, सिलीगुड़ी, कलकत्ता, रांची और सतना, ये 6 शहर हम एक साथ कवर करेंगे 16 से 26। तो जिसको जहां मिलना हो अपना नाम और शहर का नाम लिख करके व्हाट्सएप करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज के सक्सेस की के बारे। शाम तक के लिए एक अपनी छोटी उंगली में एक कलावा मोली बांधिए और शाम को इसे खोलकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। आपको लगातार पूरे दिन लाभ होगा, भद्रा के दोषों से आप बच सकेंगे। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का स्पेशल भाग्याक्षर। मेष, ज अक्षर वृषभ, म अक्षर मिथुन, छोटा अ अक्षर कर्क, झ अक्षर सिंह, य अक्षर कन्या, च अक्षर तुला, बा अक्षर वृश्चिक, ल अक्षर धनु, व अक्षर मकर, ख अक्षर कुंभ, ध अक्षर मीन, य अक्षर। नोट कर लें आप इन्हें सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के इंक वाली कलम से और चिल्ड एंजॉय करिए। जरूर आपको पूरे दिन ताजगी प्राप्त होगी। आगे बढ़ेंगे और अब जान लेते हैं आज की स्पेशल आयुष्मान भव। तो भैया दिनांक 30 अगस्त को पैदा हुए लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं, बधाइयाँ, wishing you very happy birthday. आपको जो उपाय करना है, दो पीपल के पौधे कहीं लगा दीजिए। सावन बीत रहा है, आज रुद्राभिषेक अवश्य कराइए। किसी ब्राह्मण देव को भोजन करा के उनको यथोचित वस्त्र आदि से तृप्त करिए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, पति पत्नी मिलकर जूते चप्पल का दान करें। किसी कन्या के विवाह में मदद का संकल्प लें और दो बच्चों को आज भोजन करा के पाठ्य सामग्री अवश्य दे दें। बहुत बहुत आभार। आज के अंक में बस इतना ही। रक्षाबंधन की एक बार फिर से आप सबको शुभकामनाएं। भद्रा के कारण रक्षाबंधन कल मनाएं आप। प्रातःकालीन वेला में सूर्योदय के पहले चाहे जब, चाहे जब आप राखी बांध दीजिए, जो है पूर्णिमा बीतने से पहले। और मैं बता देता हूँ, पूर्णिमा कब बीत रहा है? सात बज के पाँच मिनट पे। तो सात बजे से पहले पहले राखी बांध दीजिए, काम पूरा। ठीक है, बेस्ट। शुक्रिया, धन्यवाद। आज के खास कार्यक्रम में बस इतना ही। मैं अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।
आइए आपको बताते हैं संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम के बारे में। 3 और 4 सितंबर को चंडीगढ़, 9 और 10 सितंबर गुवाहाटी, 15 और 16 सितंबर लखनऊ, 17 और 18 सितंबर पटना, 19 और 20 सितंबर सिलीगुड़ी, 21 और 22 सितंबर कोलकाता, 23 और 24 सितंबर रांची और 25 और 26 सितंबर सतना में आप संतोषी जी से मिल सकते हैं। मिलने के लिए नौ नौ एक जीरो दो नौ एक आठ पाँच जीरो पर अभी कॉल करें या नौ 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 जीरो दो चार जीरो नौ नौ पर व्हाट्सएप करें। वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है।